हमें दो बटे तीन और चार बटे पाँच के बीच में हमें पाँच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर दो बटे तीन और चार बटे पाँच, इसके बीच, इसके मध्य हमें पाँच परिमेय संख्या ज्ञात करनी है। तो पहला स्टेप क्या होता है? पहला स्टेप होता है कि इनके जो हर हैं इनको एक समान बना दो, यानी एक तीन है, एक पाँच है, इनको एक समान हमें बनाना है। तो क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे? तो जो यहाँ पर ये लिखा है इसका यहाँ ऊपर नीचे गुणा करेंगे, और जो यहाँ पर ये तीन है उसका यहाँ ऊपर नीचे गुणा करेंगे, इस तरह से। ठीक है, तो चलो करते हैं। यहाँ पर दो बटे तीन, इसके ऊपर नीचे हमने पाँच का गुणा किया, और चार बटे पाँच है, इसके ऊपर नीचे हम तीन का गुणा करेंगे, और इसके मध्य हमें पाँच परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। ठीक है, गुणा करने के बाद ये आया दस बटे पंद्रह और ये है बारह बटे पंद्रह, है ना, पाँच दूने दस, चार तीन बारह। तो ये है दस बटे पंद्रह और बारह बटे पंद्रह। अब इनके बीच में हमें पाँच परिमेय संख्या ज्ञात करनी है, लेकिन आप यहाँ पर अगर देखें तो जो एक गैप है, ये गैप बड़ा छोटा है इनका, यानी ये नंबर और ये नंबर देखो, एक दस है और एक बारह है। क्या दस और बारह के बीच में पाँच परिमेय संख्याएं भर सकते हैं? बिल्कुल नहीं, केवल एक ही संख्या भर सकते हैं। तो क्या क्यों नहीं भर पा रहे? क्योंकि इसका गैप पर्याप्त नहीं है, हमें ये गैप बढ़ाना पड़ेगा। तो गैप बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर नीचे हम किसी संख्या से गुणा करेंगे, और इतनी बड़ी संख्या होनी चाहिए कि इनका गैप बन जाए। अब मान लो कि हमने ऊपर नीचे दो से गुणा किया, तो दो से गुणा करके यहाँ पर हमें ऊपर मिलेगा बीस और हमें यहाँ पर मिलेगा चौबीस, है ना, मिलेगा ना, दस दूने बीस और बारह दूने चौबीस। यहाँ पर पाँच संख्याएं भर सकते हैं? बिल्कुल नहीं भर सकते, केवल इक्कीस आएगा, बाईस आएगा, तेईस आएगा। तो यानी दो से गुणा करके काम नहीं चलेगा, तो यहाँ पर इसीलिए हमें तीन से गुणा करनी पड़ेगी। देखो वैसे आप चाहो तो यहाँ पर जो मैंने जो इसका रूल बना रखा है वो ये है कि जितने भी परिमेय संख्याएं आपको ज्ञात करनी है उसमें एक प्लस कर दो, और जो भी एक प्लस कर दो, जो भी आंसर आएगा, यानी यहाँ पर सिक्स आया है तो सिक्स का ऊपर नीचे गुणा करो, तो सिक्स का ऊपर नीचे गुणा करके आंसर तो आ जाएगा, लेकिन वो आंसर आपकी बुक के आंसर से अलग आएगा, और फिर आप कहोगे कि सर आपने गलत कर दिया, जबकि गलत नहीं होगा, वो भी सही आंसर होगा। इसीलिए मैं यहाँ पर सिक्स का मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना ये सबसे अच्छी टेक्निक होती है कि जितनी परिमेय संख्या ज्ञात करनी है उसमें एक प्लस कर दो और जो भी आएगा उसका ऊपर नीचे गुणा कर दो। यानी अगर मैं यहाँ पर सिक्स का गुणा करूँ तो क्या होगा, ऊपर नीचे मैंने यहाँ पर सिक्स का गुणा किया तो ये आ जाएगा, एक तो आएगा ये साठ बटे नब्बे और ये आएगा बहत्तर बटे नब्बे। इनके बीच में हमें पांच परिमेय संख्या ज्ञात करनी है और इनके बीच में आराम से आप भर सकते हैं। साठ बटे नब्बे और इस एक बहत्तर बटे नब्बे के बीच में क्या है, इकसठ बटे नब्बे है, बासठ बटे नब्बे, तिरसठ बटे नब्बे, चौंसठ बटे नब्बे और पैंसठ बटे नब्बे। तो ये आंसर है, परफेक्ट आंसर है। कोई आप अगर कोई आपको कहे कि गलत है, आप उस पर केस कर सकते हो, आप चैलेंज कर सकते हो, ठीक है। मीन्स ये एकदम सही आंसर है। लेकिन बुक के पीछे कुछ और आंसर है और वो और आंसर कैसे आया है, वो छः से इस उन्होंने गुणा नहीं किया, उन्होंने किससे गुणा किया, तीन से ऊपर नीचे गुणा किया। तो यहाँ पर ऊपर नीचे हम तीन से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीस बटे पैंतालीस और यहाँ पर आ जाएगा छत्तीस बटे पैंतालीस। और अब इनके बीच में आराम से संख्याएं भर सकते हैं, इकतीस बटे पैंतालीस, बत्तीस बटे पैंतालीस, तैंतीस बटे पैंतालीस, चौंतीस बटे पैंतालीस एंड पैंतीस बटे पैंतालीस, ठीक है ना। आपके मन में सवाल आ सकता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि तीन से ही गुणा करना है। तो मैंने आपको पहले दो से भी करके बताया था ना, दो से गुणा करके काम बन नहीं रहा था तो इसलिए तीन से किया है। तीन से भी काम नहीं बनता तो चार से करते, पाँच से करते, है ना। अब फिर आप ये पूछोगे कि सर आपने जो तरीका बताया कि भाई इसमें एक प्लस कर दो और फिर सीधे सिक्स से ऊपर नीचे गुणा कर दो, बिल्कुल कर सकते हो। ये तो बहुत ही अच्छा तरीका है क्वेश्चन को करने का, कभी आप गलती भी नहीं करोगे इससे और टाइम भी बचेगा। लेकिन फिर भी इससे आपकी बुक के पीछे का आंसर नहीं आएगा। तो बहुत सारे बच्चों को बस बुक के पीछे का ही आंसर चाहिए होता है, तो इसलिए मैंने उसके हिसाब से किया है। लेकिन वैसे मैंने दोनों आपको तरीके बता दिए हैं, आपको दोनों ही अच्छे से समझने हैं।